नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल TARGET TET 1 पे। मैं हूं अमृता और आज हम डिस्कस करने वाले हैं कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो आप सभी के TGT BIOLOGY, PGT BIOLOGY, LT grade biology, GIC biology और सीपीएमटी के लिए बेहद ही इंपॉर्टेंट है। आज जो भी क्वेश्चन हम लेकर आए हैं ये वो सभी प्रश्न हैं जो किसी न किसी एग्जामिनेशन में ज़रूर आ चुके हैं और आपको पता होगा कि जिस तरीके से आपके पास टाइम बहुत कम है, आपके पास बिल्कुल भी समय नहीं है कि आप बैठ करके सारे सिलेबस को कंप्लीट करें। तो बेटर वे इज़, अब आपको क्या करना है, आपको बहुत सारे क्वेश्चंस को रिपीट करना है, उन एमसीक्यूज़ को रिवाइज़ करना है। हालांकि देखिए, आपको आपने जब वो चीज़ें पढ़ी हुई हैं एक बारी तो आपको जस्ट रिवाइज़ करना है, ठीक है। तो आप जस्ट रिवाइज़ कीजिए और बिल्कुल स्मार्ट स्टडी कीजिए। दैट मीन्स कि आपको सिर्फ एमसीक्यू लगाने हैं और ये वही एमसीक्यू हैं जो आपके एग्जामिनेशंस के लिए इंपॉर्टेंट है, जो अदर एग्जामिनेशंस में आ चुके हैं। जैसे कि आपको कौन से एमसीक्यूज़ की प्रिपरेशन करनी है, आपको आर्मी स्कूल के टीजीटी की, KVS के टीजीटी की, यानी ऐसे क्वेश्चन जो ऑलरेडी KVS में आ चुके हैं, एनवीएस में आ चुके हैं, DSSSB में आ चुके हैं, ठीक है। इसके साथ ही राजस्थान में आ चुके हैं, यूपीपीसीएस प्री में आ चुके हैं। तो ऐसे सारे क्वेश्चंस जो अलग-अलग स्टेट्स में आ चुके हैं टीजीटी एग्जाम्स के लिए, तो वो एरिया आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और आज की सीरीज़ में हम वही सारे प्रश्न आपके लिए लेकर आए हैं जो कभी ना कभी किसी न किसी एग्जामिनेशन में आ चुके हैं। तो प्लीज़ वीडियो को एंड तक देखिए, क्योंकि आज की सीरीज़ आप सभी के लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होगी आपके एग्जामिनेशंस में। तो चलिए टाइम ना वेस्ट करते हुए स्टार्ट करते हैं आज की सीरीज़। लेकिन सीरीज़ स्टार्ट करने से पहले एक इन्फॉर्मेशन आप सभी के लिए कि अगर आप हमारे टेलीग्राम परिवार का एक सदस्य बनना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए लिंक पे क्लिक करके आप हमारे telegram channel को ज्वाइन कर सकते हैं। चलिए अब बढ़ते हैं आज के पहले प्रश्न की तरफ। चलिए तो क्वेश्चन आंसर का सेक्शन स्टार्ट करने से पहले पहले हम वो कवर करते हैं सेक्शन जो कि डिमांडेड सेक्शन है, यानी कि आज हम बात करने वाले हैं सबसे पहले एस्टेरेसी फैमिली के इंपॉर्टेंट कैरेक्टरिस्टिक फीचर के बारे में, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का सेशन। तो जैसे हमारा पुराना ट्रेंड चल रहा था उसी ट्रेंड के अकॉर्डिंग हम यहाँ पे फॉलो करेंगे, यानी कि सबसे पहले हम देखेंगे एस्टेरेसी फैमिली के वो सारे एग्जाम्पल्स जो कि डेली लाइफ में आप देखते हैं, ठीक है। तो बेस्ट एग्जाम्पल है इसका, देखिए सूरजमुखी का पौधा, जो कि आपने जनरली कहीं भी आप गए होंगे तो कहीं ना कहीं देखा ज़रूर होगा। दूसरी चीज़ एस्टेरेसी फैमिली का है, बहुत ही कॉमन, बहुत कॉमन है, जो आपको हर जगह कॉलेजेस में, स्कूल में, इवन जो गार्डन में पॉट लगे होते हैं उनके अंदर आपको नज़र आएगा। तो वो क्या है, वो है आपका भृंगराज का पौधा, जिसे हिंदी में भंगरैया कहा जाता है, ठीक है। वो भी एस्टेरेसी फैमिली का। ऐसे कई सारे एग्जाम्पल्स हैं, लेकिन हमने वो एग्जाम्पल आपको बताए हैं जो कि डे टू डे लाइफ में आप ऑलमोस्ट हर जगह देखते ही हैं, ठीक। अब देखिए इनके फीचर्स के बारे में, अब उन पौधों को ध्यान में रख करके आप उनके फीचर्स को यहाँ पर देखिए, तो इससे आसानी ये होगी कि आपको फीचर्स आसानी से रट जाएंगे, ठीक है। तो चलिए पहले कैरेक्टरिस्टिक फीचर की बात करते हैं। तो यहाँ पे जो प्लांट्स होते हैं बेसिकली वो हर्ब, श्रब और ट्री तीनों केसेस में देखे जाते हैं, यानी कि यहाँ पे छोटे से छोटा पौधा भी होता है, बड़े से बड़ा पौधा भी देखा जाता है, ठीक है।
तो यहाँ पे छोटे छोटा पौधा मतलब देख लीजिए छोटे छोटे भंगरैया किसमें आता है, हर्ब में। श्रब में देखिए आपका क्या आता है, आ, आपका सूरजमुखी का पौधा। दूसरी चीज़ कि इनका जो हैबिट होता है they are mostly xerophytic in nature, यानी ज़्यादातर पौधे ऐसे होते हैं जो कि रेगिस्तानी जो हैबिटेट होता है उसमें आ, मतलब रहना आ, रहने के लिए अनु, अनुकूल अनुकूल उनकी बॉडी डेवलप होती है, ठीक है। कुछ हाइड्रोफाइट्स भी होते हैं, यानी कुछ पानी में उगने वाले पौधे भी होते हैं इन प्रजाति में, और कुछ सेमी एक्वाटिक होते हैं, यानी कि दलदली पौधे, दलदली एटमॉस्फेयर में उगने वाले पौधे। तो ऐसा होता है इनका हैबिटेट। नेक्स्ट देखिए टैप रूट सिस्टम इनमें पाया जाता है, जो रूट सिस्टम है यानी कि कुछ इस प्रकार से जो होता है टैप रूट सिस्टम वो पाया जाता है। और हाँ, रूट्स इनके आगे चल करके ट्यूबर्स में मॉडिफाई होती है कुछ कुछ केसेस, कुछ कुछ केसेस में, ठीक है, सभी में नहीं। थर्ड नंबर देखिए कि यहाँ जो स्टेम होता है ये ज़्यादातर स्ट्रेट होता है, ठीक है, इरेक्ट होता है, और इनके स्टेम के ऊपर छोटे छोटे हेयर लाइक स्ट्रक्चर प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। बेसिकली अगर ये वुडी हैं तो प्रोस्ट्रेट होंगे, अगर वुडी है एस्टेरेसी फैमिली के मेंबर्स तो बिल्कुल स्ट्रेट होंगे, ठीक है। कई बार इनमें लेटेक्स भी देखने को मिलता है, यानी कि सफ़ेद दूध जो होता है वो इनकी बॉडी से बाहर ऊजस आउट होता है, ठीक है, यानी बाहर रिलीज होता है, श्रावित होता है। अगला देखिए फोर्थ पॉइंट, तो लीव्स यहाँ पे कैसी होती हैं, तो रेडिकल और पैटियोलेट जो होती है इनकी लीफ होती है, और एक्सटिपुलेट यानी कि जो स्टिपुल होता है यहाँ पे वो एब्सेंट होता है, ठीक है। और पैटियोल होता है यानी कि इनकी इनकी जो लीफ आप देख रहे हैं ना यहाँ पे डंठल के साथ में अटैच होती हैं, ठीक है। तो ये आपका क्या कहलाएगा, पैटियोलेट, ठीक। और रेडिकल की हमने बात कर ली, पैटियोलेट और एक्सटिपुलेट ऐसी होती है इनकी लीव्स। अब देखिए फ्लावर के बारे में बात करें तो फ्लावर इनका होता है ट्यूबुलर और लिगुलेट। लिगुलेट मतलब कि ये जो आप लीफ देख रहे हैं ना, लीफ के नीचे आपको छोटा सा हरा सा सेक्शन नजर आएगा, ठीक है, इसे आप कहेंगे ब्रैक्ट, ठीक। लेकिन इसके बिल्कुल नीचे के सेक्शन में अगर आप देखेंगे तो एक हरे कलर का नुकीला सा लीफ लाइक स्ट्रक्चर प्रेजेंट होता है, बहुत ही छोटा माइन्यूट, तो उसे आप क्या कहेंगे, लिगुलेट, ठीक। दूसरी चीज़ बाइसेक्सुअल और यूनिसेक्सुअल दोनों होते हैं, यानी कि आप इसको इस तरीके से समझें कि आप यहाँ जो फ्लावर देख रहे हैं, असल में एक सूरजमुखी का पौधा सिर्फ एक फूल नहीं, सूरजमुखी का फूल जो होता है ये सिर्फ एक फूल नहीं होता बल्कि फूलों का एक गुच्छा होता है। थोड़ा सा आपको अजीब लग रहा होगा, थोड़ा सा अमेजिंग भी लग रहा होगा, इसलिए क्योंकि यहाँ पे जो आप एस्टेरेसी फैमिली में फूल देख रहे हैं सूरजमुखी का, ये ये जो आप एक सेक्शन देख रहे हैं ना, ये सिर्फ एक फूल नहीं है, ये सॉरी ये ये जो आप ये देख रहे हैं सिर्फ ये एक फूल नहीं है, एक फूलों का गुच्छा है। कैसे? अगर आप इन इन हिस्सों को अलग अलग करके देखेंगे तो कुछ ऐसा नज़र आएगा आपका हिस्सा, ठीक है। और ये जो आप एक सेक्शन एक पंखुड़ी देख रहे हैं ना, ये खुद अपने आप में एक पौधा होता है, सॉरी खुद अपने अपने आप में एक फ्लावर होता है, ठीक। यानी कि यहाँ पे दो टाइप के फूल या फ्लोरेट जो होते हैं, फ्लोरेट आप एक नाम दीजिए इसको, फ्लोरेट मतलब छोटे फूल, ठीक। तो यहाँ पे छोटे छोटे फ्लोरेट पाए जाते हैं। तो ये जो आपका देख रहे हैं ना, यह आपका रे फ्लोरेट, ठीक है। और रे फ्लोरेट क्यों? क्योंकि ये बीज का जो काला काला हिस्सा है उसको बाहर से कवर करके रखते हैं, घेरने का काम करते हैं, इसलिए इन्हें रे फ्लोरेट कहा जाता है। डिस्क फ्लोरेट मतलब कि जो बीज का आप हिस्सा देख रहे हैं ना, ये वाला डिस्क शेप्ड, ठीक है। एक बार स्क्रीन को क्लियर कर लेते हैं। अब देखिए ये जो आप सेक्शन देख रहे हैं ना बीच वाला, इसी में ये क्या है, इसका शेप डिस्क शेप्ड है, इसीलिए इसके इसमें जो फ्लोरेट पाया जाता है इसे हम क्या कहते हैं, डिस्क फ्लोरेट, ठीक है। तो ये आपका होता है इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट यहाँ पे। अब देखिए यहाँ पे दो टाइप के जो हैं वो फ्लोरेट पाए जाते हैं। पहला है देखिए रे फ्लोरेट आपका और दूसरा होता है डिस्क फ्लोरेट, अभी हमने डिस्कस किया। अब ये दोनों अपने आप में एक फ्लावर होते हैं कंप्लीट, ठीक। कैसे? रे फ्लोरेट का स्ट्रक्चर देख लीजिए तो इसके नीचे छोटा सा हरा सा लीफ लाइक स्ट्रक्चर होता है जिसे ब्रैक्टिएट, जिसे ब्रैक्ट कहा जाता है, ठीक है। अगर ये प्रेजेंट है तो flower should be flower would flower would be bracteate, और अगर नहीं है तो ये ब्रैक्टिएट, ठीक। उसमें नीचे देखिए सेपल पाया जाता है, ओवरी होता है और ये कोरोला, ठीक है। एंड्रोशियम इसमें एब्सेंट है, ठीक। अब देखिए डिस्क फ्लोरेट में तो डिस्क फ्लोरेट है वो थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स स्ट्रक्चर पाया जाता है रे फ्लोरेट से, ठीक है। कैसे? यहाँ पे देखिए ब्रैक्ट ब्रैक्ट है, ठीक है। यहाँ पे सेपल ओवरी है, कोरोला है, एंथर है और क्या है, स्टिग्मा और स्टाइल सभी प्रेजेंट है, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट था आप सभी के लिए। मतलब फ्लावर यहाँ पे बेसिकली ट्यूबुलर होते हैं, लिगुलेट होते हैं, बाइसेक्सुअल यूनिसेक्सुअल दोनों होते हैं और जनरली ये डाइथिकस होते हैं, यानी कि जो आ, मेल और फीमेल गैमेट जो होते हैं वो एक ही प्लेस पे प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। फिलामेंट फ्री होता है और यूनाइ जो एंथर्स होते हैं वो यूनाइटेड होते हैं, ठीक है। तो इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट था आप सभी के लिए। अगला क्वेश्चन देखिए, सॉरी क्वेश्चन नहीं, अगला पॉइंट, अगला पॉइंट है एंड्रोशियम यहाँ पे एब्सेंट होता है, ठीक है, अभी हमने डिस्कस किया। गाइनोशियम जो है कभी किसी किसी केसेस में एब्सेंट देखा जाता है और किसी किसी केस में प्रेजेंट, ये डिपेंड करता है कि हम किस स्पीशीज़ के बारे में बात कर रहे हैं, ठीक है। सीड यहाँ पे एंडोस्पर्मिक होता है। यहाँ पे देखिए, यहाँ से आपके कई सारे क्वेश्चन बन सकते हैं। पहला कि आपसे पूछा जा सकता है कि कितने टाइप की जो फ्लावर जो डिस्क हो, सॉरी कितने टाइप के जो फ्लोरेट है वो पाए जाते हैं एस्टेरेसी फैमिली के अंदर, ठीक है। स्पेशली अगर सनफ्लावर की बात करी जाए तो दो टाइप की पाई जाती है, पहला है रे फ्लोरेट और दूसरा है डिस्क फ्लोरेट, ठीक है। सीड के बारे में बात करी जाए तो सीड है यहाँ पे एंडोस्पर्मिक, ठीक। फ्रूट की बात करेंगे तो फ्रूट है यहाँ पे सिप्सेला। ये आप सभी के लिए इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि यहाँ से डायरेक्ट क्वेश्चन आपके एग्जाम्स में देखने को मिलते हैं, ठीक है। चलिए अब फ्लोरल फार्मूला थोड़ा सा देख लेते हैं कि रे फ्लोरेट का कैसा फार्मूला होता है और कैसा डायग्राम होता है और डिस्क फ्लोरेट का कैसा डायग्राम होता है और फार्मूला होता है, ठीक है। तो सबसे पहले बात करेंगे रे फ्लोरेट की, ठीक है। रे फ्लोरेट जो कि येलो कलर का नज़र आता है, ठीक है, येलो कलर की जो पंखुड़ियाँ होती हैं उनके बारे में। तो देखिए उनका फ्लोरल फार्मूला आपकी स्क्रीन पे जस्ट नीचे आपको नज़र आएगा कुछ इस प्रकार से, ठीक है।
तो रे फ्लोरेट क्या होता है, ब्रैक्टिएट होता है, यानी कि रे फ्लोरेट के साइड में छोटा सा ग्रीन कलर का प्रोजेक्शन आपको नजर आएगा, दैट इज कॉल्ड ब्रैक्टिएट, ठीक है। फ्लावर यहाँ पे जाइगोमार्फिक होता है, यानी कि फ्लावर को आपने दो पार्ट्स में डिवाइड कर दिया तो ए और बी सेक्शन जो होता है एक दूसरे के इक्वल होते हैं, ठीक है। यहाँ पे जो, जो फीमेल सॉरी यहाँ पे आपको जो फीमेल पार्ट है वो नज़र आएगा, पर मेल जो है यहाँ पे एब्सेंट होता है, यानी कि एंड्रोशियम जो होता है यहाँ पे एब्सेंट पाया जाता है। दूसरी चीज़ कि कैलिक्स जो होता है इसके अंदर वो टू प्लस थ्री यानी कि दो और तीन के फॉर्म में आपको नज़र आएगा, ठीक है। और कैलिक्स और कोरोला जो सॉरी कोरोला और एंड्रोशियम जो होते हैं यहाँ पे कनेक्टेड नज़र आएंगे, और जो कोरोला होता है वो होता है थ्री और फाइव, और जो एंड्रोशियम होता है यहाँ पे एब्सेंट होता है, जो कि हमने अभी डिस्कस किया, ठीक है। गायनोशियम देखिए ओवरी है आपका, ओवरी तो यहाँ पे सुपीरियर देखी जाती है, ठीक है। अब ये होता है आपका फ्लोरल डायग्राम। अब ये देखिए ये फ्लोरल डायग्राम है आपका रे फ्लोरेट का, ठीक है, सॉरी डिस्क फ्लोरेट का सेकंड वाला ये। अब इसमें देखिए क्या होता है, ये भी ब्रैक्टिएट है, ब्रैक्ट प्रेजेंट होता है, और यहाँ पे ये है आपका जाइगोमॉर्फिक फ्लावर। कैसे जाइगोमॉर्फिक है, चलिए इसको आपको एक इमेज की हेल्प से समझाते हैं। जाइगोमॉर्फिक क्यों है, क्योंकि आपको किसी भी प्लेन से आप इसे काटेंगे तो आपको इक्वल नज़र आएगा, देखिए ऐसे, ठीक है। तो आपको क्या है, इक्वल नज़र आ रहा है, तो ये आपका क्या है, जाइगोमॉर्फिक, ठीक है। बाइसेक्सुअल है, यानी कि मेल और फीमेल गैमेट दोनों यहाँ पे प्रेजेंट होता है, ठीक है। कैलिक्स और कोरोला, कोरोला कितना होता है यहाँ पे, तो देखिए कैलिक्स और कोरोला यहाँ पे आपको नज़र आएगा, बहुत छोटा छोटा सा है, देखिए नज़र आएगा टू प्लस थ्री, ठीक है। कैलिक्स और कोरोला यहाँ पे देखिए कैलिक्स का जो नंबर सॉरी कोरोला का जो नंबर होता है वो करीबन यहाँ पे आपको नज़र आएगा, देखिए कितना है, बहुत छोटा छोटा सा है, उसको क्लियरली देखिएगा, ठीक है। तो ये आपका दिया हुआ है करीबन पाँच, और एंड्रोशियम देखिए उसका कितना है, तो एंड्रोशियम है यहाँ पे फाइव, ठीक। गायनोशियम कितना है, तो गायनोशियम यहाँ पे है दो, दो यहाँ पे नज़र आएगा, तो टू लॉक्यूलर यहाँ पे नज़र आता है, ठीक। तो इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट था आपका फ्लोरल डायग्राम और फ्लोरल फार्मूला को लेकर के, ठीक है। चलिए बात करते हैं इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस की। तो इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस जो है एस्टेरेसी फैमिली की, वो कई सारे यूजेस होते हैं इस फैमिली का। सबसे पहले बात करते हैं एज अ फूड, जो कि बहुत ही जनरल होता है। तो एस्टेरेसी फैमिली के जो प्लांट्स हैं उन्हें फूड की तरह या फूड के सोर्स की तरह या सोर्स ऑफ फूड की तरह यूज़ किया जाता है। कैसे? जो लीव्स होती हैं और जो रूट होती हैं कुछ एंजियोस्पर्म्स की, जैसे लैक्ट्यूका हो, सटाइवा होता है, ठीक है, और हेलिएंथस ट्यूबरोसस होता है, ये सभी क्या होते हैं, एडिबल पर्पसेस के लिए यूज़ होते हैं। सेकंड, ऑयल निकालने के लिए, तो ऑयल एक्सट्रैक्ट करने के लिए एंजियोस्पर्म्स जो होते हैं एक इंपॉर्टेंट सोर्स माने जाते हैं ऑयल के लिए, ठीक है। कैसे, चलिए देखें।
तो आपको ये पता होगा कि सूरजमुखी का जो पौधा है उससे बहुत अच्छा ऑयल जो है वो निकाला जाता है। तो सूरजमुखी का आपका पौधा कौन सी आ, किसको बिलोंग करता है? तो बिलोंग करता है वो एस्टेरेसी फैमिली को, ठीक है। मेडिसिन्स के रूप में देखा जाए तो मेडिसिन्स के रूप में एस्टेरेसी फैमिली जो है उसमें आपको एक चीज़ देखनी है, ध्यान देना है कि कौन सा ऐसा प्लांट है जिससे मेडिसिन सब्सटेंस एक्सट्रैक्ट किया जा रहा है, निकाला जा रहा है, ठीक है। फॉर एग्जांपल एस्टेरेसी फैमिली का जो है सॉलिडेगो, जिसको यूज़ किया जाता है ड्रॉप्सी की ड्रॉप्सी की बीमारी में, ठीक है। दूसरी चीज़ कि सेंटोनिन जो होता है ये कहाँ से निकलता है आपका आर्ट आर्टेमिसिया में से, ठीक है। नेक्स्ट देखिए कुछ प्लांट्स की जो रूट्स होती है ना, वो रूट्स किस लिए यूज़ होती हैं? बोवल डिसऑर्डर के लिए, यानी पेट वगैरह ख़राब होता है तो उस डिसऑर्डर के लिए जो होता है कुछ प्लांट्स जो होते हैं इनकी रूट्स दी जाती है ताकि कूलिंग इफेक्ट पैदा करें बॉडी के अंदर, ठीक है। इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट था। अब, अब देखिए रबर, तो रबर जो होता है रबर एक्सट्रैक्ट किया जाता है टेराजैकेटम के द्वारा और सैलिडेगो के द्वारा, ठीक है। तो इंपॉर्टेंट सोर्स होता है रबर का। अब देखिए इंसेक्टिसाइड, तो जो कैपिटुला होता है क्राइसेंथेमम और क्राइसेंथेमम रोजेनम का, रोजियम का, तो ये सुखाने के बाद जो होता है ये एक पाउडर फॉर्म में कन्वर्ट होता है जो कि एक इंसेक्टिसाइड के रूप में काम आता है। ये जो पाउडर है सुखाया हुआ, तो अब इस पाउडर को पौधों के ऊपर छिड़क दिया जाता है ताकि इंसेक्ट्स जो होते हैं वो पौधों के ऊपर अटैक ना करें। तो इम्पोर्टेंट कॉन्सेप्ट था आपका इस फैमिली को लेकर के। तो यहाँ पे जितने भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स थे हमने डिस्कस कर लिए। उम्मीद है कि आपको इस फैमिली यानी कि एस्टेरेसी फैमिली में से कोई डाउट नहीं बचता और जहाँ से क्वेश्चन बनते हैं वो चीज़ भी हमने यहाँ पे डिस्कस कर ली है, ठीक है। तो आज की सीरीज़ में इस फैमिली से रिलेटेड जो कॉन्सेप्ट है हमने डिस्कस कर लिए। चलिए अब बढ़ चलते हैं क्वेश्चन आंसर की सीरीज़ के ऊपर। चलिए तो अब बढ़ चलते हैं अपने क्वेश्चन आंसर की श्रृंखला के ऊपर, यानी कि क्वेश्चन आंसर की सीरीज़ के ऊपर। तो आज के सेक्शन का सबसे पहला क्वेश्चन है pseudotrachea is found in what, यानी कि जो स्यूडोट्रैकिया है वो किस में पाया जाता है। स्यूडोट्रैकिया देखिए है क्या चीज़, ये हम बाद में डिस्कस करेंगे, लेकिन फिलहाल क्वेश्चन देख लीजिए। स्यूडो मीन्स होता है फॉल्स और ट्रैकिया मीन्स होता है पैसेज, ठीक है। तो देखिए फॉल्स पैसेज की बात करी जा रही है तो चार ऑप्शन देखिए। ऑप्शन नंबर वन है आपका रैबिट, ऑप्शन नंबर बी है आपका अर्थवर्म, ऑप्शन नंबर सी है आपका कॉकरोच और ऑप्शन नंबर डी है आपका हाउस फ्लाई। तो क्वेश्चन के अकॉर्डिंग जो आपका करेक्ट आंसर निकल कर आता है ये है आपका ऑप्शन नंबर डी यानी कि हाउस फ्लाई, ठीक है। हाउस फ्लाई के अंदर स्यूडोट्रैकिया नामक जो स्ट्रक्चर है ये पाया जाता है, जैसे कि आप इमेज में देख रहे हैं, ठीक है। अच्छा, इसका फंक्शन क्या होता है? तो इसका फंक्शन होता है लिक्विड फूड मटेरियल को जहाँ पे सरफेस पे अटैच्ड है वहाँ से सक करना, सोखना, ठीक है। तो ये फंक्शन होता है स्यूडोट्रैकिया का। किस में देखा जाता है? हाउस फ्लाई के अंदर, ठीक है। तो इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट था आप सभी के लिए।
अगले प्रश्न पे आते हैं, तो अगला प्रश्न है which of the following legs of Palaemon are chelate. अब देखिए चारों ऑप्शन, पहला ऑप्शन है आपका second pair of wailing legs of alone, option number B है first and second pair of wailing legs, option number three है, सॉरी ऑप्शन नंबर सी है third and fifth pair of walking legs, और ऑप्शन नंबर डी है fourth and fifth pair of walking legs. तो क्वेश्चन के अकॉर्डिंग जो आपका करेक्ट आंसर निकल कर आता है दैट इज आपका ऑप्शन नंबर बी, यानी कि first and second pair of wailing legs. ठीक, अब देखिए पैलेमोन जो होता है उसके पास दो टाइप्स के लेग्स पाए जाते हैं, पहला है आपका वेलिंग लेग्स और दूसरा आपका वॉकिंग लेग्स। ठीक है, अब देखिए पैलामोन का ये जो वॉकिंग लेग है वो सात खंडों में डिवाइडेड होता है। ठीक है, कितने? सात खंडों में, जिनमें से एक एक करके देखिए सबसे पहले का नाम क्या है, सबसे पहले का नाम होता है कॉक्सा, दूसरे का नाम आपका है बेसिस, तीसरे का है इस्चियम, फिर है आपका मर्सिस, उसके बाद है आपका कार्पस, फिर आपका होता है प्रोपोडस और उसके बाद है डैक्टाइलस। ठीक, तो ये देखिए आपको कुल जितने भी टाइप के लेग्स यहाँ पे दिखाई दे रहे हैं ना, इनको आप एक ट्रिक के माध्यम से याद कर सकते हैं। तो वो ट्रिक आपकी क्या है, सी बी आई में सी पी डी। ठीक है, अब इसको आप कैसे याद करेंगे, देखिए इतना सा अगर आप याद कर लेते हैं ना तो जो सातों लेग्स हैं, जैसे आपके GIC का एग्जाम है आपसे पूछा गया कि पैलामोन का जो वॉकिंग लेग है उसके थर्ड सेक्शन का नाम क्या, नाम क्या है ये बताइए, तो आपको उसका नाम याद हो जाएगा इससे, उसका नाम होगा आपका इस्चियम। ठीक है, तो ये देखिए कैसा होगा कॉक्सा, फिर आपका ये देखिए बी से होगा आपका बेसिस, उसके बाद फिर इस्चियम, फिर मैरस, उसके बाद फिर क्या है आपका कार्पस, फिर प्रोपोडस और उसके बाद है फिर डैक्टाइलस। ठीक, तो यहाँ पर आपने इतने पार्ट्स देखे। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन है the distal podomere in the walking legs of Palaemon is, यानी कि जो डिस्टल पोडोमियर होता है वॉकिंग लेग ऑफ पैलामोन का, तो उसे क्या कहा जाता है, ये आपसे क्वेश्चन पूछ रहा है। तो ऑप्शन नंबर वन है आपका कॉक्सापोडाइट, ऑप्शन नंबर बी है आपका बेसोपोडाइट, ऑप्शन नंबर सी है आपका डैक्टाइलस और ऑप्शन नंबर डी है आपका प्रोपोडस। तो क्वेश्चन के अकॉर्डिंग यहाँ पे जो करेक्ट आंसर निकल कर आता है यह है आपका ऑप्शन नंबर, देखिए आपसे क्या पूछा जा रहा है, आपसे पूछा जा रहा है कि वॉकिंग लेग जो होता है पैलामोन का उस पर डिस्टल पोडोमियर कहाँ पे प्रेजेंट होता है। ठीक है, तो क्वेश्चन के according your correct answer should be option number C. ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन है branchial respiration is found in which of these animals, यानी कि इनमें से किन जंतुओं में ब्रैंकियल श्वसन जो है वो पाया जाता है। तो चारों ऑप्शन देखिए, ऑप्शन नंबर वन है आपका prawn and cyclops, option number B है आपका spider and cyclops, option number C है आपका क्लोरियस एंड पैबू और ऑप्शन नंबर डी है आपका फिशेस एंड इस्चियोफिस। तो क्वेश्चन के अकॉर्डिंग जो आपका करेक्ट आंसर निकल कर आता है यह है आपका ऑप्शन नंबर डी, यानी कि मछली और इस्चियोफिस। ठीक, अब देखिए मछली और इस्चियोफिस के अंदर जो है वो ट्रैकियल रेस्पिरेशन जो है वो पाई जाती है। ठीक है, तो इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट था आप सभी के लिए।
अगला क्वेश्चन देखिए, Respiration siphon is found in larva of what, यानी कि श्वसन नाल में, श्वसन नाल किसके लार्वा में पाई जाती है ये आपको बताना है। तो आपसे पूछा जा रहा है लार्वल फॉर्म के बारे में, तो आपको देखिए यहाँ पे आ गया लार्वल फॉर्म वाला क्वेश्चन, यानी कि लार्वल फॉर्म, ये जो सारे ऑर्गेनिज्म आपको दिख रहे हैं तो इन ऑर्गेनिज्म में से जो लार्वल फॉर्म है, इन लार्वल फॉर्म में से किस लार्वल फॉर्म में जो है वो श्वसन नाल यानी कि रेस्पिरेटरी जो सिफॉन है पाया जाता है। अब देखिए सा-, सारे ऑप्शन, ऑप्शन नंबर वन है आपका house fly, option number B है आपका क्यूलेक्स, ऑप्शन नंबर सी है आपका एनाफिलीज और ऑप्शन नंबर डी है आपका सिल्क वॉर्म। तो क्वेश्चन के अकॉर्डिंग जो आपका करेक्ट आंसर निकल कर आता है ये आपका ऑप्शन नंबर बी यानी कि क्यूलेक्स, ठीक है। अब देखिए श्वसन नाल जो होता है वो रेस्पिरेशन, रेस्पिरेशन शिफॉन जिसे कहा जाता है, ये क्यूलेक्स की लार्वा में पाया जाता है, ठीक है। क्यूलेक्स क्या है आपका मच्छर है। मच्छर कितने प्रकार के होते हैं? दो, एक होता है एनाफिलीज और दूसरा होता है क्यूलेक्स, ठीक है। एनाफिलीज से क्या होता है, फीमेल एनाफिलीज से मलेरिया फैलता है। मलेरिया पैरासाइट का नाम क्या है, प्रोटोजोआ फाइलम को बिलोंग करता है, ठीक है। ये भी आपको इंपॉर्टेंट पता होना चाहिए। ऊकाइनेट स्टेज जो होती है वो मच्छरों की, अ, जो स्टमक होता है उसमें अराइज करते हैं, लेकिन नॉन इन्फेक्टिव स्टेज होती है मच्छर के लिए, ठीक है। आपने कभी देखा है मलेरिया होते हुए मच्छर को? कभी नहीं ना, तो इसी कारण, ठीक है। जबकि इंसानों को मलेरिया हो जाता है। अच्छा, इंसानों के अंदर जो इन्फेक्टिव स्टेज होती है उसका नाम क्या होता है, तो उसका नाम होता है स्पोरोजोइट, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन है, in male Palaemon appendix masculina is present in the, present on the, यानी कि नर पैलामोन में अपेंडिक्स मर्क्यूलिना जो है वो कहाँ स्थित होता है ये आपको बताना है। तो चारों ऑप्शन देखिए, ऑप्शन नंबर ए है आपका second walking legs, option number two है आपका second pleopod, option number C है आपका third pleopod, option number D है आपका एंटीन्यूल, ठीक है। तो क्वेश्चन के अकॉर्डिंग यहाँ जो आपका करेक्ट आंसर निकलता है यह आपका ऑप्शन नंबर बी यानी कि प्लियोपॉड, ठीक है। अब देखिए प्लियोपॉड, देखिए, अ, प्लियो पैलामोन में नर और मादा वो एक दूसरे से एकदम अलग होते हैं, ठीक है। और यहाँ पर जो एब्डोमेन होता है पैलामोन के अंदर, इसमें छः सेक्शंस में, छः सेगमेंट्स में डिवाइडेड होता है ये जो आपका जो उसका एड-, अ, एब्डोमेन है पैलामोन का, ठीक है। सेकेंड थिंग इज कि इसके छः खंडों में पांच प्लवपाद जो होते हैं वो तैरने के लिए काम आते हैं और छठा जो है वो पुच्छ पंख कहलाता है। यानी कि जो छः खंड है ना, इसके अंदर देखिए पांच, हर खंड के अंदर एक एक पैर पाया जाता है। तो एक एक पैर जो, अ, लेग्स है, एक एक पैर, एक जोड़ी जो पैर होते हैं इनके, वो तैरने के काम आते हैं। जबकि लास्ट वाला जो, अ, है वहाँ पर एक छोटी सी पूंछ लाइक स्ट्रक्चर जो है वो देखा जाता है, ठीक है। अब देखिए नर पैलामोन में अपेंडिक्स मर्क्यूलिना जो है वो दूसरे प्लवपाद में यानी कि दूसरा जो पैर है उसमें पाया जाता है और मादा में इस तरह की संरचना अनुपस्थित होती है, ठीक है। तो इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट था आप सभी के लिए।
अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन है mother of pearl is known is known as what, यानी कि मोती की माता के नाम से किसे जाना जाता है। तो चारों ऑप्शन देखिए, ऑप्शन नंबर वन है आपका कॉन्काइलॉइन, ऑप्शन नंबर बी है आपका कैल्साइट, ऑप्शन नंबर सी है आपका नैक्रे, ऑप्शन नंबर डी है आपका नन ऑफ दीज. तो क्वेश्चन के अकॉर्डिंग जो आपका करेक्ट आंसर निकल कर आता है ये है आपका ऑप्शन नंबर सी यानी कि नैक्रे, ठीक है। तो मदर ऑफ पर्ल के नाम से नैक्रे को जाना जाता है। तो नैक्रे क्या है? नैक्रो को मोती की माला यानी कि मदर ऑफ पर्ल कहा जाता है। तो मोती या मुक्ता एक कठोर पदार्थ होता है जो कि मुलायम ऊतकों वाले यानी कि मोलस्का द्वारा पैदा किया जाता है। अब देखिए रासायनिक रूप में, केमिकल रूप में अगर देखा जाए मोती को तो वो क्या होता है, क्रिस्टलिन फॉर्म होता है किसका, कैल्शियम कार्बोनेट का, यानी कि C O three, C O C A C O three का, ठीक है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट चीज़ कि आ, ये जितने भी संकेंद्रित लेयर्स होती हैं, जिस जिसमें जो नैक्रे होता है उसकी कंसेंट्रिक लेयर्स होती हैं, इसी में डिपॉजिट किया हुआ एक सब्सटेंस होता है मोती, ठीक है। तो इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट था आप सभी के लिए। अगला क्वेश्चन देखिए, Neoplana is a primitive stage of what. तो चारों ऑप्शन देखिए, ऑप्शन नंबर वन है आपका एनिलिडा, ऑप्शन नंबर बी है आपका ऑर्थोपोडा, ऑप्शन नंबर सी है आपका मोलस्का और ऑप्शन नंबर डी है आपका हेलमिन्थीस। तो देखिए यहाँ पे जो आपका आंसर निकल कर आता है वो है नियोप्लेना क्या है आपका एक प्रिमिटिव फॉर्म है, किसका है तो ये आपको बताना है, ठीक है। तो नियोप्लेना जो है वो एक प्रिमिटिव फॉर्म है मोलस्क का, ठीक। मोलस्क यानी कि जिसमें जोंक वगैरह आती है तो आपका क्या है मोलस्का, ठीक है। तो डिटेल्स में अगर बताया जाए बताया जाए तो मोलस्का नियोप्लेना की जो डिटेल डिटेल्स थी वो डॉक्टर एच लेमन ने और डॉक्टर के जी विंग्स ने बताया था, ठीक है। और नियोप्लेना जो है वो अब अब क्या होता है, हो चुका है, एक्सटिंक्ट हो चुका है और ये कहा जाता है एंसेस्ट्रल मोलस्का, ठीक है। तो इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट आपसे भी पूछा जा सकता है कि एंसेस्ट्रल मोलस्का के नाम से किसे जाना जाता है, तो ये है आपका नियोप्लेना, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन में देखिए दो टाइप के आपके सामने टेबल्स हैं और इन टेबल्स के सामने आपको कुछ टर्म्स दिए हुए हैं और आपको अब ये बताना है कि इन टेबल्स के सामने जो टर्म दिए हुए हैं किस तरीके से मैच होंगे, ठीक है। तो एक बार लिस्ट देख लेते हैं। लिस्ट वन और लिस्ट टू बिल्कुल आमने सामने। तो यूनियो है, यूनियो के जस्ट सामने है सिलेंट्रेटा, सेकंड है आपका ऑरेलिया, ऑरेलिया के ठीक सामने है मोलस्का, थर्ड है आपका एस्टेरियस, एस्टेरियस के ठीक सामने है एकाइनोडर्मेटा और लास्ट है आपका एस्कैरिस, तो एस्कैरिस के सामने है निमेटोडा, ठीक है। अब कोड देखिए, तो फर्स्ट वाला जो कोड है वो है वन टू थ्री और फोर, सेकंड वाला है टू वन थ्री और फोर, थर्ड वाला है थ्री वन टू और फोर और लास्ट वाला है फोर थ्री टू और वन, ठीक। अब देखिए यहाँ पर जो सबसे यहाँ पर जो चीज़ आपको ध्यान रखनी है कि मैचिंग आपकी सही होनी चाहिए, ठीक है। अगर आपको एक भी गलत लग रहा है तो तो आपको सही हो सकता है क्योंकि तीन आपको पता है, लेकिन अगर आपको दो तीन चीज़ें जो डाउटफुल लग रही हैं तो आप ऐसे क्वेश्चन को स्किप कर दे तो ज़्यादा बेटर है, अगर नेगेटिव मार्किंग है तो, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे कन्फ्यूजन के जो चांसेस है बहुत ज़्यादा बनते हैं, ठीक है। तो अब देखिए यहाँ पे क्वेश्चन के अकॉर्डिंग जो आपका करेक्ट आंसर निकल कर आता है ये है आपका ऑप्शन नंबर बी, ठीक है। यानी कि यूनियो के ठीक सामने आता है मोलस्का, ठीक है, यूनियो के ठीक सामने आता है मोलस्का। उसके बाद फिर ऑरेलिया के ठीक सामने आता है सिलेंट्रेटा, ठीक है। उसके बाद एस्टेरिया के सामने ठीक आता है काइनोडर्मेटा और एस्केरिस के ठीक सामने आता है निमेटोडा, ठीक है। तो ये जो है आपका करेक्ट सीक्वेंस है। तो इसमें कुछ इतना एक्सप्लेन करने लायक तो है नहीं, तो चलिए अगले क्वेश्चन पे मूव करते हैं। अगला क्वेश्चन है आपका, of the following pairs of animals belongs to class Bivalvia of the phylum Mollusca. यानी कि जो आपको यहाँ पे सारे पेयर्स सारे जोड़े दिए हुए हैं इनमें से कौन सा कौन सा जोड़ा है जो कि फाइलम मोलस्का के अंतर्गत आता है और जिसकी इसकी क्लास बाइवॉल्विया है, ठीक है। तो देखिए क्वेश्चन के अकॉर्डिंग जो आपका करेक्ट आंसर है यह आपका ऑप्शन नंबर बी, यानी कि एस्टेरिया और एनोडोंटा जो है ये सभी किसके अंतर्गत आते हैं, किसके अंतर्गत आते हैं, तो फाइलम मोलस्का के, और इनकी क्लास क्या है, बाइवॉल्विया, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए। अगला क्वेश्चन है the example of class Amphineura is, यानी कि जो क्लास है एम्फीन्यूरा इसका एग्जाम्पल क्या है आपको बताना है। तो चारों ऑप्शन देखिए, ऑप्शन नंबर वन है आपका डेंटालियम, ऑप्शन नंबर बी है आपका लॉगिलो, ऑप्शन नंबर सी है आपका सेपिया और ऑप्शन नंबर डी है आपका काइटिन। तो क्वेश्चन के अकॉर्डिंग यहाँ पे जो आपका करेक्ट आंसर निकल कर आता है यह है आपका ऑप्शन नंबर डी, यानी कि एम्फीन्यूरा का जो एग्जाम्पल है वो है यहाँ पे काइटोन, ठीक। अब देखिए काइटोन जो क्लास है, काइटोन जो है वो क्लास एम्फीन्यूरा के अंतर्गत आती है और यहाँ पे फाइलम मोलस्का जो है इसके अंतर्गत आता है, ठीक है। अब देखिए डेंटाइलम की बात करी जाए तो डेंटाइलम जो है ये क्लास स्कैफोडा स्कैफोपोडा के अंतर्गत आता है और इस ये इसे जो है वो टस्क शेल भी कहा जाता है, ठीक है। सेपिया और लोलिगो क्लास सेफालोपोडा के अंतर्गत आता है, ये भी चीज़ आपको ध्यान रखनी है, ठीक है। अगला कौन अगला क्वेश्चन देखिए। अगला क्वेश्चन है the swift locomotion in Sepia and octopus is affected by what, यानी कि जो स्विफ्ट लोकोमोशन होता है सेपिया और ऑक्टोपस के अंदर ये किसके द्वारा प्रभावित होता है ये आपको बताना है, ठीक है। तो चारों ऑप्शन देखिए, ऑप्शन नंबर वन है आपका a fast moving neighbouring animal, option number B है आपका undulation of their own lateral fins, option number C है आपका lashing movement of their cephalic arms और ऑप्शन नंबर डी है आपका water in jets expelled through siphon. तो क्वेश्चन के अकॉर्डिंग यहाँ पे जो आपका करेक्ट आंसर निकल कर आता है ये है आपका ऑप्शन नंबर, देखिए स्विफ्ट लोकोमोशन के बारे में पूछा जा रहा है तो यह आपका ऑप्शन नंबर डी, यानी कि water in jets expelled through siphon, ठीक है। इसमें ज़्यादा कुछ एक्सप्लेन करने लायक तो है नहीं, तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं।
अगला क्वेश्चन आपका Cephalopoda is a class of Mollusca in which. तो सिफेलोपोडा जो क्लास है मोलस्का की, उसके अंतर्गत क्या आता है? चार ऑप्शंस में से चलिए देखते हैं। पहला ऑप्शन है आपका नोटोकॉर्ड एक्सटेंड इनटू हेड, दूसरा है foot is located into the head, on to the head, C है आपका head is located on to the foot और डी है आपका head is fused with thorax. तो क्वेश्चन के अकॉर्डिंग जो आपका करेक्ट आंसर निकल कर आता है ये आपका ऑप्शन नंबर बी, यानी कि foot is located on the head. ठीक है, तो अब देखिए क्या बता रहा है कि सिफेलोपोडा जो क्लास है मोलस्का की, ये फूड ये कहाँ आता है, फूड वहाँ पे लोकेटेड होता है इनके हेड के ऊपर। ठीक है, एग्जाम्पल में देख लीजिए आपका ऑक्टोपस है। ठीक है, थोड़ा सा आपको देखिए इनअप्रोप्रिएट लगता है इसकी, नॉर्मली किसी के सर के ऊपर पैर कैसे निकल सकते हैं, लेकिन देखिए ऑक्टोपस, ठीक है, मोलस्का की जो क्लास है सिफेलोपोडा, उसमें जितने भी एनिमल्स होते हैं ना उनके सर के ऊपर पैर होते हैं, जैसे कि आपका ऑक्टोपस हो गया जिसे डेविल फिश भी कहा जाता है, जिसके एट इक्वल आर्म्स होते हैं। ठीक है, जिनमें सकर्स लगे होते हैं। ठीक, कौन सी क्लास होती है इसकी? सिफेलोपोडा, कौन सा फाइलम है? मोलस्का। ठीक है, देखिए क्वेश्चन है आपका ink sac is found in what, यानी कि जो इंक सैक है वो किस में पाया जाता है आपको बताना है। तो चारों ऑप्शन देखिए, इंक सैक के बारे में या इंक का बैग जो होता है ना उसके बारे में पूछा जा रहा है। तो चारों ऑप्शन देखिए, पहला आपका ऑप्शन है नॉटिलस, ऑप्शन नंबर बी है सेपिया, ऑप्शन नंबर सी है आपका माइटिलस और ऑप्शन नंबर डी है आपका बोनेलिया। तो क्वेश्चन के अकॉर्डिंग यहाँ पे जो आपका करेक्ट आंसर निकल कर आता है ये है आपका ऑप्शन नंबर बी, यानी कि सेपिया, यानी कि इंक सैक जो है वो सेपिया के अंदर पाया जाता है। सेपिया जिसे कॉमनली कटल फिश के नाम से भी जाना जाता है। तो यहाँ पे जो बॉडी होती है आ, सेपिया की, उसके अंदर इंक सैक होता है, ठीक है, या जिसे इंक ग्लैंड के भी नाम से जाना जाता है। तो इंक ग्लैंड यहाँ पे क्या है, कुछ स्क्विड्स के अंदर पाया जाता है और स्क्विड के अंदर इंक ग्लैंड का फंक्शन क्या होता है, खुद के डिफेंस के लिए, ठीक है, यानी डिफेंस या ऑफेंस के लिए यूज़ होता है। ठीक है, जब स्की स्क्विड के ऊपर कोई अटैक करता है तो ये अपनी बॉडी से क्लाउडी इंक फ्लूइड को रिलीज कर देते हैं। ठीक है, कहाँ से, इनके शिफॉन से। ठीक है, और ये एक स्मोक लाइक का जो स्क्रीन है, यानी कि धुआं तरह का जो है एक बना देता है इसके आसपास में स्ट्रक्चर। ठीक है, जिससे जो भी इसके ऊपर अटैक करने वाले जो ऑर्गेनिज्म होते हैं इनके सामने एक तरीके से धुंधलापन आ जाता है। ठीक है, और वहाँ जो प्रीडेटर्स होते हैं ये इन सबको भगाने में हेल्प करता है। ठीक है, तो इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट था आप सभी के लिए। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। अगला क्वेश्चन है which one of the following animals belongs to the class Amphineura. अब आगे देखिए चार ऑप्शन है, तो ऑप्शन नंबर वन है आपका डेंटेलियम, ऑप्शन नंबर बी है आपका काइटॉन, ऑप्शन नंबर सी है आपका ऑयस्टर, ऑप्शन नंबर डी है आपका लोलिगो। तो क्वेश्चन के अकॉर्डिंग जो आपका करेक्ट आंसर निकल कर आता है ये है आपका ऑप्शन नंबर बी, यानी कि काइटॉन। ठीक है, तो यहाँ पे देखिए काइटॉन जो है ये क्लास एम्फीन्यूरा को बिलोंग करता है, ठीक है। काइटॉन किसको बिलोंग करता है? क्लास एम्फीन्यूरा को, ठीक है, जिसका फाइलम क्या होता है? मोलस्का, ठीक। डेंटिलियम की बात की जाए तो डेंटिलियम यहाँ पे क्या होता है? डेंटिलियम इसे जिसे कॉमनली एलिफेंट टस्क के भी नाम से जाना जाता है, ये क्लास स्कैफोपोडा को बिलोंग करता है। ऑयस्टर की बात की जाए तो ऑयस्टर का जो कॉमन नाम होता है वो होता है स्क्विड, जो कि क्लास सिफेलोपोडा को बिलोंग करता है, ठीक है। तो इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट था आप सभी के लिए। अगला क्वेश्चन है, तो sepia and octopus swim swiftly by means of what, यानी कि सेपिया और ऑक्टोपस जो है वो किसके कारण जो है वो स्विम कर लेते हैं। बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है और ये आपके टीजीटी के एग्जामिनेशन के लिए बेहद ही इंपॉर्टेंट है, इसे आप एस्ट्रिक मार्क कर लें, ठीक है। तो चार ऑप्शन देखिए, ऑप्शन नंबर वन है आपका आर्म्स, ऑप्शन नंबर बी है आपका lateral fins, option number C है आपका सकर्स और ऑप्शन नंबर डी है आपका जेट प्रोपल्शन थ्रू शिफॉन। अब देखिए यहाँ पे जो आपका करेक्ट आंसर निकल कर आता है यह है ऑप्शन नंबर बी, यानी कि सिफॉन सॉरी सेपिया और ऑक्टोपस के अंदर जो उनका स्विफ्ट मूवमेंट होता है, ठीक है, वो आ, या जो स्विम कर पाते हैं स्विफ्टली, ये किसके कारण होता है? तो लेटरल फिन्स के कारण, यानी साइड में जो उनके फिन्स प्रेजेंट होते हैं ना उसके कारण, ठीक है। तो सीपिया जिसे सामान्यतः कटल फिश के नाम से भी जाना जाता है और समुद्री सिफेलोपॉड भी कहा जाता है, ये कहाँ रहता है? शैलो वाटर में और समुद्री तटीय जल में पाए जाते हैं। अब देखिए ऑक्टोपस को क्या कहा जाता है? डेविल फिश कहा जाता है। और ऑक्टोपस जो होता है वो एक सिफेलोपॉड होता है जिसमें आठ भुजाएं पाई जाती हैं और ये आ, आ, दोनों लेटरल लेटरल साइड मतलब लेटरली तैरता है, यानी साइड में तैरता हुआ आपको नजर आएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन है Chaetoderma and Neomenia belongs to which of the following. तो चारों ऑप्शन देखिए, ऑप्शन नंबर वन है आपका Annelida and chaeto Chaetopoda, option number B है आपका Mollusca and Solenogaster, option number C है आपका आर्थ्रोपोडा और इंसेक्टा और ऑप्शन नंबर डी है आपका इकाइनोडर्मेटा और इकाइनोइडिया, ठीक है। तो क्वेश्चन के अकॉर्डिंग जो आपका करेक्ट आंसर निकल कर आता है that is option number B, यानी कि मोलस्का एंड सोलेनोगैस्टर, ठीक है। इकाइनोडर्मेटा और नियोमिया जो है ये फाइलम मोलस्का के अंतर्गत आता है, जो कि किसका मेंबर है ये आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। तो अब देखिए, अब हम यहाँ पे जितने भी मेंबर्स बता रहे हैं उसके मेंबर्स और कौन से फाइलम को बिलोंग करते हैं ये आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। तो कीटोडर्मा जो है इसका फाइलम क्या होता है, सबसे पहले बात फाइलम तो यह मोलस्का। क्लास की बात की जाए तो एप्लाको एप्लाकोफोरा, फैमिली की बात की जाए तो कीटोडर्मिटी और जीनस की बात की जाए तो कीटोडर्मा, ठीक है। अब देखिए नियोमो नियोमेनिया में देखिए तो फाइलम है इसका मोलस्का, क्लास है इसकी एप्लाकोफोरा, सब क्लास है इसकी सब क्लास की नियो नियोमोफॉर्मा और जीनस है इसका नियो नियोमेनिया, ठीक है। तो इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं जो आपको ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन है which of the following is a living fossil, यानी किसे लिविंग फॉसिल यानी कि जीवित जीवाश्म के रूप में जाना जाता है, ये आपसे क्वेश्चन पूछ रहा है। तो क्वेश्चन क्वेश्चन के ऑप्शन देख लीजिए। तो ऑप्शन चार है आप सभी के सामने। पहला है ट्राइलोबाइट्स, ऑप्शन नंबर बी है आपका आर्कियोप्टेरिक्स, ऑप्शन नंबर सी है आपका नॉटिलस और ऑप्शन नंबर डी है आपका चीता। ठीक है, चीता तो पहले निकल गया क्योंकि आपको पता है कि एक <laughs> लिविंग फ्यूल, जो लिविंग फ्यूल है वो लिविंग फॉसिल है वो नहीं है। ठीक है, तो चीता को आप यहाँ से हटा सकते हैं, तीनों के ऊपर अभी आप विचार कीजिए। तो यहाँ पे जो आपका करेक्ट आंसर है ये आपका ऑप्शन नंबर सी यानी कि नॉटिलस। ठीक है, नॉटिलस गण की कुछ जातियाँ होती हैं जिन्हें छोड़कर अन्य जो जातियाँ हैं वो, वो विलुप्त हो चुकी हैं, यानी कि जो यहाँ पे जो लिविंग फॉसिल के रूप में नॉटिलस को जाना जाती है केवल एकमात्र प्रजाति है जो कि अपने गुण जो कि अपने गढ़ में पाया जाता है। ठीक है, इसके अलावा जो सभी है वो एक्सटिंक्ट हो चुकी हैं और इस गढ़ के अंतर्गत आने वाले नॉटिलस जो है उसे ही जीवित जीवाश्म यानी कि लिविंग फॉसिल के नाम से जाना जाता है। तो नॉटिलस के विशेष शंख जो है आसानी से कि जो विशेष प्रकार के जो शंख है इसको आप आसानी से उसके थ्रू पहचान सकते हैं। ठीक है, और ये करोड़ों वर्षों में करोड़ों वर्षों से समुद्र समुद्र में बिना बदले ही रहता है और इसी कारण ही इन्हें जीवित जीवाश्म कहा जाता है। ठीक है, तो इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट था आपके इस क्वेश्चन से रिलेटेड। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन है which one is the most primitive mollusc, यानी कि कौन सा सर्वाधिक आदिम मोलस्क है ये आपको बताना है। तो चारों ऑप्शन देखिए, ऑप्शन नंबर वन है आपका काइटन, ऑप्शन नंबर बी है आपका डेंटिलियम, ऑप्शन नंबर सी है आपका नियोप्लेना और ऑप्शन नंबर डी है आपका पटेला। ठीक है, तो क्वेश्चन के अकॉर्डिंग जो आपका करेक्ट आंसर निकल कर आता है ये है आपका ऑप्शन नंबर सी यानी कि नियोप्लेना। तो नियोप्लेना को क्या कहा जाता है, प्रिमिटिव मोलस्क क्यों कहा जाता है, ये भी हमने ये भी हमने प्रीवियसली क्वेश्चन में डिस्कस किया। ठीक है, तो नियोप्लेना क्या है, एक फाइलम एनिलिडा के अंतर्गत आता है और मोलस्का के बीच का एक, देखिए फाइलम मोलस्का और एनिलिडा के बीच का एक कनेक्टिंग लिंक है। ठीक है, और काइटॉन जो होता है ये क्लास एम्फीन्यूरा के अंतर्गत आता है और पटेला जो है मोलस्क संघ का एक जंतु है जिसे लिम्पेट भी कहते हैं। ठीक, अगला क्वेश्चन देखिए, organ of Bojanus is what, यानी कि ऑर्गन ऑफ बोजनस जो है वो क्या कहलाता है आपको बताना है। तो ए नंबर ए है आपका एक्सक्रीटरी इन कॉकरोच, यानी कि कॉकरोच में उत्सर्जी अंग। ऑप्शन नंबर बी है आपका एक्सक्रीटरी इन मोलस्क, यानी कि मोलस्का में उत्सर्जी अंग। ऑप्शन नंबर सी है आपका रेस्पिरेटरी इन सम एकाइनोडर्म्स, यानी कि कुछ एकाइनोडर्म्स में श्वसन अंग। और ऑप्शन नंबर डी है आपका ऑस्मोरेगुलेटरी इन क्रैब्स, यानी कि केकड़ों में ऑस्मोरेगुलेटरी का अंग। ठीक है, तो क्वेश्चन के अकॉर्डिंग जो आपका करेक्ट आंसर निकल कर आता है that is option number B, यानी कि एक्सक्रीटरी इन मोलस्क। ठीक है, अब देखिए ऑर्गन ऑफ पोजोनस जो है मोलस्का का उत्सर्जी अंग है, यानी कि एक्सक्रीटरी ऑर्गन माना जाता है, जिसमें जो मेन उत्सर्जी अंग है उसे एक्सक्रीटरी और मेन जो उत्सर्जी अंग है अब वो क्या है इसके बारे में थोड़ा सा बात कर लेते हैं, और जो रिलेटेड ऑर्गेनिज्म है वो कौन सा है। तो देखिए सबसे पहले फ्लेम सेल्स हैं, फ्लेम सेल्स आपकी पाई जाती है प्लेटीहेलमिन्थीज में। दूसरा आपका रेनेट सेल्स, तो रेनेट सेल्स आपकी एस्कीहेलमिन्थीज में पाई जाती हैं, ठीक है। दूसरा है नेफ्रीडिया, तो ये आपके कॉकरोचेस में पाई जाती है, एनिलिडा में। और कैबर्स ग्लैंड ये आपके मोलस्क में यानी कि यूनियो में पाई जाती है। फिर है मालपीगियन ट्यूब्यूल्स, तो ये किस में पाए जाते हैं, ऑर्थोपोडा में। और क्लोरोगैगोन सेल्स है केचुए में पाई जाती है एज ए एक्सक्रीटरी ऑर्गन। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपको TGT, PGT, GIC, LT grade सभी के लिए इसको रख लीजिए, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, which of the following mollusc has an internal shell, यानी कि निम्नलिखित में से कौन से मोलस्क में आंतरिक कवच यानी कि शेल जो है वो पाया जाता है। तो चारों ऑप्शन देखिए, ऑप्शन नंबर वन है आपका नॉटिलस, ऑप्शन नंबर बी है आपका टोरिडो, ऑप्शन नंबर सी है आपका सेपिया और ऑप्शन नंबर डी है आपका लैमेलिडेंस। तो क्वेश्चन के अकॉर्डिंग जो आपका करेक्ट आंसर निकल कर आता है यह आपका ऑप्शन नंबर सी यानी कि सेपिया, ठीक है। अब देखिए सीपिया मोलस्का संघ का एकानो का एकोपोडा जो होता है इस वर्ग का माना जाता है और ये क्या है, एक जलीय जीव है, ठीक है, यानी कि एक्वाटिक एनिमल है जिसमें दस हाथ पाए जाते हैं, ठीक है। और इसके इसमें क्या होता है, शेल भी पाया जाता है, ठीक है, और इसे कटल फिश भी कहा जाता है। ये इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है आप सभी के लिए, ठीक है। सीपिया का जो रंग है वो रेडिश ब्राउन होता है कलर इसका, और सीपिया के द्वारा जल में डार्क पिगमेंट जो होता है वो रिलीज किया जाता है, ठीक है। तो इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट था आप सभी के लिए। जितने भी हम एक्स्ट्रा फैक्ट बता बताते हैं गाइज उसको आप पेन और पेपर लिख के रख लिया करिए, क्योंकि ये जो है ना इसी पे से आपका नेक्स्ट क्वेश्चन निकल कर आ सकता है, ठीक है। आपसे पूछा जा सकता है कि कटल फिश का जो है वो वो नाम क्या है, तो आपको वहाँ पे बताना है सेपिया, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन है study of shells specially those mollusc is known as what, यानी कि सीप का जो अध्ययन है और विशेषतः विशेष रूप से उन उन घोंघों का अध्ययन क्या कहलाता है, ठीक है। यानी कि आपको बताना है कि सीपों का अध्ययन जो है वो क्या कहलाता है, उसको एक आप एक जो सिंगल टर्म है वो क्या देंगे। तो ऑप्शन नंबर वन देखिए आपका मैलेकोलॉजी, ऑप्शन नंबर बी है आपका कॉन्कोलॉजी, ऑप्शन नंबर सी है आपका एंटोमोलॉजी और ऑप्शन नंबर डी है आपका ऑफियोलॉजी। तो क्वेश्चन के अकॉर्डिंग जो आपका करेक्ट आंसर निकल कर आता है यह है आपका ऑप्शन नंबर बी यानी कि कॉन्कोलॉजी, ठीक है। अब देखिए, अब एक एक टर्म देख लीजिए कि कौन सा टर्म जो है वो किसके लिए यूज होता है। तो मैलेकोलॉजी देख लीजिए, मैलेकोलॉजी को कहा जाता है मोलस्क की स्टडी। कॉन्कोलॉजी को देख लीजिए, कॉन्कोलॉजी को कहा जाता है मोलस्क के शेल की स्टडी, ठीक है। अब देखिए एंटोमोलॉजी कहा जाता है तो इंसेक्ट की स्टडी को एंटोमोलॉजी कहा जाता है। ऑर्निथोलॉजी कहा जाता है स्टडी ऑफ बर्ड्स, ठीक है।
और दूसरी देखिए ऊलॉजी कहा जाता है तो ऊलॉजी कहा जाता है study of birds egg. Mammalology कहा जाता है तो स्टडी ऑफ मैमल्स, और कैटोलॉजी कहा जाता है तो स्टडी ऑफ व्हेल्स, ठीक है। सारे के सारे इंपॉर्टेंट टर्म्स हैं आपके किसी भी एग्जामिनेशन में देख लीजिए, चाहे आपका जूनियर का एग्जामिनेशन उठा के देख लीजिए, आपका रेलवे का देख लीजिए, चाहे आपका जूनियर एडेड का देख लीजिएगा, ये आपको कहीं ना कहीं इनमें से एक न एक टर्म आपको देखने को मिल ही जाएगा। वेरी इंपॉर्टेंट टर्म्स हैं यार, तो इसे भी आपको एस्ट्रिक मार्क कर लेना है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन है which of the following belongs to Mollusca, यानी कि मोलस्का से कौन सा जो है वो संबंधित है आपको बताना है। तो यहाँ पर आपको चार ऑप्शन दिए गए हैं, इनमें से आपको सेलेक्ट करना है कि कौन सा मोलस्का जो है उसको मोलस्का फाइलम को बिलोंग करता है। तो चारों ऑप्शन देखिए, ऑप्शन नंबर वन है आपका क्रेफिश, ऑप्शन नंबर बी है आपका जेलीफिश, ऑप्शन नंबर सी है आपका कटल फिश और ऑप्शन नंबर डी है आपका हैग फिश, ठीक है। तो क्वेश्चन के अकॉर्डिंग जो आपका करेक्ट आंसर निकलता है दैट इज कटल फिश, ठीक है, यानी कि ऑप्शन नंबर सी। अब देखिए यहाँ पे जो संघ मोलस्का है उसका दूसरा सबसे बड़ा संघ माना जाता है और ये प्रायः समुद्री और जलीय जंतुओं का संघ माना गया है, ठीक है। यानी कि ये जो फाइलम है उसमें ज़्यादा ज़्यादातर एक्वाटिक एनिमल्स पाए जाते हैं, ठीक है। दूसरी चीज़ कि मोलस्का जो होता है इसका जो जन्म होता है इस शब्द का, ये कहाँ से हुआ है, जेनस्टोन द्वारा, ठीक है। और ये जेनस्टोन ने ही सबसे पहले जो मोलस्क टर्म है ये दिया हुआ था। वेरी इंपॉर्टेंट टर्म किसने दिया था, सॉरी किसने दिया था, जॉनस्टन ने, ठीक है, जॉनस्टन। दूसरी चीज़ कि इनमें परिसंचरण जो होता है यानी कि जो सर्कुलेशन होता है ये खुले प्रकार का पाया जाता है और इस संघ के जंतु जो होते हैं जिनमें सीपिया यानी कि कटल फिश, ऑक्टोपस यानी कि डेविल फिश और पाइला पाइला और पिंक टाडा जो है जिसे कि पर्ल ऑयस्टर कहा जाता है और डॉरिस यानी कि समुद्री नींबू कहा जाता है, तो इसके अंतर्गत आते हैं, ठीक है। आप देखिए क्रेफिश जिसे स्टारफिश कहा जाता है एक ऑर्थोपोडा संघ का मेंबर है, ठीक है। हैग फिश और डॉग फिश ये सभी कॉर्डेटा संघ के प्राणी हैं। तो इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट था आप सभी के लिए, जितनी इंपॉर्टेंट चीज़ें थी हमने यहाँ पे डिस्कस कर ली। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। अगला क्वेश्चन है आपका विच ऑफ दीज बायोल्यूमिनेंस, ठीक, निम्नलिखित में से कौन सा एक जंतु बायोलुमिनिसेंट जो है उससे रिलेटेड है। तो चारों जो ऑप्शन देख लीजिए, सबसे पहला आपका ऑप्शन है फाइसेलिया, ऑप्शन नंबर बी है आपका कटल फिश, ऑप्शन नंबर सी है आपका जेलीफिश और ऑप्शन नंबर डी है आपका ऑल ऑफ दीज. तो क्वेश्चन के अकॉर्डिंग जो आपका करेक्ट आंसर निकल कर आता है ये है आपका ऑप्शन नंबर बी यानी कि कटल फिश, ठीक। अब देखिए जो इम्पोर्ट एक्स्ट्रा फैक्ट के रूप में आपको याद रखना है कि कटल फिश जो है वो बायोलुमिसेंट जो है वो वो शो करता है। कटल फिश का वास्तविक नाम सीपिया है और ये समुद्रों में पाई जाती है और सिर पर इसके एक मुख होता है और दो आंखें होती हैं और दस जोड़ी भुजाएं होती हैं। भुजाओं पर चूषक यानी कि सकर्स लगे हुए होते हैं। उनका पूरा शरीर जो होता है, इनके सॉरी पूरा शरीर नहीं, इनके शरीर के अंदर एक स्याही ग्रंथि यानी कि इंक सैक पाया जाता है। और इंक किसके लिए होता है? खुद की रक्षा करने के लिए, ठीक है। काले रंग का लिक्विड होता है ये और ये अंधेरे अंधेरे में भागकर शत्रुओं से अपनी जान की रक्षा करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है, ठीक है।
फाइसेलिया को पुर्तगाली युद्धपोत यानी कि पोर्टुगीज मैन ऑफ वॉर कहा जाता है फाइसेलिया को, ठीक है। आप, आपके क्वेश्चन में ये भी क्वेश्चन आ सकता है आपके टीजीटी के एग्जामिनेशन में कि Portuguese man of war is is the second name of which organism, ठीक है। तो आपको यहाँ पे करना है फाइसेलिया, ठीक है। अगला देखिए, लंबी बहुमुरी और जो यहाँ पे फाइसेलिया होती है ये लॉन्ग पॉलीमॉर्फिक कॉलोनीज देखने को यहाँ पे मिलती है, जो कि नन्हे और उल्टे जंगी जहाज़ों की तरह दिखाई देती है, इसीलिए इसीलिए इन्हें कहा जाता है पोर्टुगीज मैन ऑफ वॉर, ठीक है। तो इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट था आप सभी के लिए। अब देखिए यहाँ पे हमारा जो जूलॉजी का सेक्शन था वो ख़त्म हो चुका है और अब हम बात करते हैं अपने बॉटनी के सेक्शन की तरफ, ठीक है। तो उम्मीद है जूलॉजी का सेक्शन आप सभी को पसंद आया होगा। देखिए गाइस कोई गाउ कोई डाउट रहता है इसके रिगार्डिंग, किसी भी क्वेश्चन के रिगार्डिंग, तो आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं और कमेंट बॉक्स में लिखे, देखिए हर कमेंट जो है गाइस यहाँ पे पढ़ा जाता है, ठीक है। तो आप, आप सारे कमेंट्स को यहाँ पे रख सकते हैं, ठीक है। चलिए, तो आज के सेशन का जो सबसे पहला बॉटनी का क्वेश्चन है वो है which of the amphibian which is the amphibian among plant, यानी कि पौधे में पाए जाने वाला कौन सा एक उभयचर है। तो चारों ऑप्शन देखिए, ऑप्शन नंबर वन है आपका मॉसेस, ऑप्शन नंबर बी है आपका फर्न्स यानी कि पर्णांग, ऑप्शन नंबर सी है आपका बोथ ऑफ दीज यानी कि दोनों, और ऑप्शन नंबर डी है आपका नन ऑफ दीज यानी कि इनमें से कोई नहीं। तो इन सभी में जो आपका करेक्ट आंसर निकल कर आता है यह आपका ऑप्शन नंबर, यह आपका ऑप्शन नंबर सी यानी कि बोथ ऑफ दीज, यानी कि जो एम्फीबियन प्लांट है वो किसको कहा जाता है, मॉसेस और फर्न्स दोनों को कहा जाता है, ठीक है। तो इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट था आप सभी के लिए। एक्स्ट्रा फैक्ट के रूप में जान लीजिए कि आ, कुछ टेरिडोफाइट होते हैं, कुछ टेरिडोफाइट फर्न होते हैं जिसे मार्सेलिया है, सिल्विनिया है, एजोला है, ठीक है। ये सभी जलीय फर्न के नाम से जाना जाता है, इसलिए इन्हें मार्से और फर्न को पौधे पौधे को उभयचर भी कहा जाता है। तो इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट था आप सभी के लिए। उभयचर मतलब, मतलब उभयचर का मतलब क्या होता है कि ऐसे ऑर्गेनिज्म जो कि पानी और टेरेस्ट्रियल एरिया दोनों में एग्जिस्ट करते हैं, यानी कि मतलब पानी की एरिया में भी अच्छे से रह सकते हैं और लैंड एरिया में भी अच्छे से ग्रो कर सकते हैं, ठीक है। तो ये कहलाता है आपका उभयचर यानी कि एम्फीबियन। अगला क्वेश्चन देखिए, presence of archegonium is a common feature of what, यानी कि स्त्री घानी की अनुपस्थिति, सॉरी स्त्री घानी की उपस्थिति एक समान लक्षण है किसके। तो चारों ऑप्शन देखिए, चारों ऑप्शन में सबसे पहला आपका ऑप्शन है एल्गी, fungi और ब्रायोफाइट्स। ऑप्शन नंबर बी है आपका fungi, ब्रायोफाइट्स और टेरिडोफाइट्स। ऑप्शन नंबर सी है आपका ब्रायोफाइट्स, टेरिडोफाइट्स और जिम्नोस्पर्म्स, और ऑप्शन नंबर डी है आपका टेरिडोफाइट, जिम्नोस्पर्म्स और एंजियोस्पर्म्स, ठीक है। तो क्वेश्चन के अकॉर्डिंग यहाँ पे जो आपका करेक्ट आंसर निकल कर आता है ये है आपका ऑप्शन नंबर सी यानी कि ब्रायोफाइट, टेरिडोफाइट्स और जिम्नो जिम्नो स्पर्म्स, ठीक है।
अब देखिए ब्रायोफाइट्स में आपका आता है लिवरवर्ट, फ्यूनेरिया और स्फैग्नम, जबकि टेरिडोफाइट में आपका आता है सिलाजिनेला, फर्न और सिल्वेनिया, ठीक है। जबकि आपका जिम्नोस्पर्म्स में आता है साइकस, गीगो और जिंगो सिकोया, ठीक। इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट था आप सभी के लिए। एग्जाम्पल्स हमने क्यों बताया गाइस कि एग्जाम्पल्स भी आपके एग्जाम से पूछा जा सकता है कि निम्न में से कौन सा ऐसा ग्रुप है जो कि किस फाइलम से रिलेटेड है, ठीक है। अगला देखिए, अगला क्वेश्चन है आपका sexual reproduction in bryophytes is, यानी कि ब्रायोफाइट्स में लैंगिक जनन कौन सा पाया जाता है ये आपको बताना है। तो चारों ऑप्शन देखिए, पहला आपका ऑप्शन है आइसोगैमस यानी कि समयुग्मकी, ऑप्शन नंबर बी है आपका ओगैमस यानी कि विषम युग्मकी, ऑप्शन नंबर सी है आपका एनाइसोगैमस यानी कि असमयुग्मकी और ऑप्शन नंबर डी है आपका होलोगैमस यानी कि पूर्ण युग्मकी, ठीक है। तो क्वेश्चन के अकॉर्डिंग जो है यहाँ पे आपका करेक्ट आंसर निकल कर आता है यह आपका ऊगैमस, ठीक है, यानी कि विषम युग्मकी, ठीक। तो sexual reproduction जो होता है ब्रायोफाइट्स में ये ऊगैमस टाइप पाया जाता है। ऊगैमस मतलब कि यहाँ पे जो फीमेल गैमेट होती है that is larger in size और ये नॉन मोटाइल होती है, जबकि मेल गैमेट छोटा होता है और ये फ्लैजिलेटेड होता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन है when the male and female reproductive organs of Funaria are present in the same head of the branch branch in groups the condition is known as what, यानी कि ऐसी कंडीशन जिसमें कि नर और मादा, ठीक है, दोनों ही जो जननांग है अगर फ्यूनेरिया के एक ही जो हेड है उसके ऊपर अगर दोनों उपस्थित है तो उस कंडीशन आपको आप क्या कहेंगे आपसे पूछा जा रहा है। तो ऑप्शन नंबर वन है आपका ऑटोइशियस, ऑटोइकस, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी है आपका पैरोइकस, ऑप्शन नंबर सी है आपका सिनोइकस और ऑप्शन नंबर डी है आपका नन ऑफ दीज, ठीक है। तो देखिए क्वेश्चन के अकॉर्डिंग जो आपका करेक्ट आंसर निकल कर आता है यह है आपका ऑप्शन नंबर सी यानी कि सिन सिनोइकस, ठीक। यानी कि मेल और फीमेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन जब फ्यूनेरिया के एक ही अंग, एक ही साइड में पाया जाता है, एक ही हेड में पाया जाता है, तो इसे कहा जाता है सिनिक, क्या कहा जाता है, सिनोइकस, ठीक। अब देखिए फ्यूनेरिया में नर जनन अंग पुघानी जिसे एंथ्रीडियम कहा जाता है और मादा जनन अंग स्त्रीघानी जिसे क्या कहा जाता है, आर्किगोनियम, ठीक है। तो लैंगिक जनन यहाँ पे विषम युग्मी यानी कि ऊकैमस टाइप देखा जाता है और एक ही पौधे पर जब दोनों जनन अंग उपस्थित होते हैं तो इसे फ्यूनेरिया उभयलिंग का उभयलिंगाश्रयी जो है यानी कि मोनोइशियस कहा जाता है। और ये जनन अंग अलग अलग ब्रांचेस के अग्रभाग पर मिलते हैं आपको तथा पत्तियों से घिरे हुए होते हैं। तो ऐसी जो स्थिति है इसको ऑटोइकस कहा जाता है जब पत्तियों से घिरे होते हैं। लेकिन जब जननांग एक ही पाए जाते हैं और शाखाओं में समूह में मिलते हैं तो उसे सिन सिनिंकियस कहा जाता है। ऑटोइकस तब कहा जाएगा जबकि अलग अलग ब्रांचेस में पाया जाता है और अगर सेम ही में पाया जाएगा तो उसे क्या कहेंगे, सिनोइकस, ठीक है।
अगला क्वेश्चन है आपका the basal electrophore are present in what. तो चारों ऑप्शन देखिए, ऑप्शन नंबर वन है आपका एंथोसिरोस, ऑप्शन नंबर बी है आपका पैलिया, ऑप्शन नंबर सी है आपका रिक्सिया और ऑप्शन ऑप्शन नंबर डी है आपका मार्केंशिया, ठीक है। तो क्वेश्चन के अकॉर्डिंग जो आपका करेक्ट आंसर निकल कर आता है यह आपका ऑप्शन नंबर बी यानी कि पैलिया, ठीक है। तो पैलिया के अंदर जो इलेक्ट्रोफोर्स जो होते हैं वो आधारी यानी कि बेसल होते हैं और ये क्या होते हैं, फूड को एब्जॉर्व करने का एक मीडियम होते हैं। कौन, ये होते हैं आपके इलेक्ट्रोफोर्स, ठीक। इलेक्ट्रोफोर्स होते हैं गाइस, थोड़ा थोड़ा सा प्रोनाउंसिएशन में प्रॉब्लम हो सकती है, कंफ्यूजिंग होते हैं ना कोई कोई वर्ड से, इलेक्ट्रोफोर्स है तो इलेक्ट्रोफोर्स को हमेशा इलेक्ट्रोफोर्स निकल जाता है, ठीक है। तो hope you can understand those things. चलिए अगले क्वेश्चन पे आते हैं। अगला क्वेश्चन आपका, in which of the following groups the sporophyte is attach to the gametophyte, यानी कि ऐसा कौन सा ग्रुप है जिसमें स्पोरोफाइट जो है वो गैमेटोफाइट के साथ में अटैच्ड मिलता है। तो देखिए चारों ऑप्शन आपकी स्क्रीन पे। ऑप्शन नंबर वन है आपका थैलोफाइटा, ऑप्शन नंबर बी है आपका ब्रायोफाइटा, ऑप्शन नंबर सी है आपका टेरिडोफाइटा और ऑप्शन नंबर डी है आपका स्पर्मेटोफाइटा। तो क्वेश्चन के अकॉर्डिंग जो आपका करेक्ट आंसर निकलता निकल कर आता है that is option number B यानी कि ब्रायोफाइटा। अब देखिए ब्रायोफाइटा का जो जीवन चक्र है उसमें बीजाणुभीष्ट जिसे स्पोरोफाइट कहा जाता है और युग्मकोद्भिद यानी कि गैमेटोफाइट नाम से जाना जाता है, ठीक है। तो ये दवा दो अवस्थाएं पाई जाती है। तो संरचनात्मक दृष्टिकोण जो है वो भिन्न होता है और युग युग्मकोद्भिद जो है वो मुख्य पौधा यानी कि मेन प्लांट बॉडी है यहाँ पे, जो कि अगुणित यानी कि हैप्लॉइड कंडीशन में देखी जाती है, ठीक है। और यहाँ पे जो गैमेटोफाइट होता है ये फ्री होता, ये क्या होता है, स्वतंत्र अवस्था में पाया जाता है और हरी शाखित और दीर्घकालीन यानी कि लॉन्ग लिव्ड होता है। जबकि यहाँ पे जो स्पोरोफाइट होता है ये क्या होती है, छोटी स्टेज होती है, ठीक है, शॉर्ट लिव्ड होती है इनके पूरे जीवन चक्र में, और ये पूरे तरीके से डिपेंडेंट होती है किस पे, गैमेटोफाइट पे, ठीक है। स्पोरोफाइट पूरे तरीके से गैमेटोफाइट पे डिपेंडेंट होती है, ठीक है। दूसरी चीज़ कि इस प्रकार जो इसका बीजाणुभिद होता है यानी कि जो स्पोरोफाइट होता है ये जो होता है ये मेन प्लांट जो मेन पौधा है अर्थात युग युग्मकोद्भिद पे डिपेंडेंट होता है, ठीक। दूसरा अगला प्रश्न देखिए, in which of the following bryophyta gemma cups are found, यानी निम्नलिखित में से किसमें गैमा कप जो है ये पाया जाता है आपको बताना है। तो चारों ऑप्शन देखिए, ऑप्शन नंबर वन है आपका रिक्सिया, ऑप्शन नंबर बी है आपका मार्केंशिया, ऑप्शन नंबर सी है आपका एंथोसिरोस और ऑप्शन नंबर डी है आपका स्फैग्नम। तो क्वेश्चन के अकॉर्डिंग जो आपका करेक्ट आंसर निकल कर आता है यह है आपका ऑप्शन नंबर, यह है आपका ऑप्शन नंबर बी यानी कि मार्केंशिया, ठीक है।
तो यहाँ यहाँ आपको क्या दिखाई देता है, कप दिखाई दे, गैमा कप दिखाई देता है मार्केंशिया के अंदर, ठीक है। और गैमा कप जो है वो अगुणित यानी कि हैप्लॉइड कंडीशन में नज़र आता है, हैप्लॉइड टिश्यूज़ में छोटे छोटे डिस्क के रूप में ये उपस्थित होते हैं और इन्हें गैमे कहा जाता है, ठीक है। गैमा क्या होता है, एक अ, एक एक sexual reproduction जो होता है उसकी सहायक संरचनाएं होती हैं जो कि नया पौधे को जन्म देने में हेल्प करते हैं, ठीक है। तो ये क्या है, एक डायरेक्ट रूप से देखा जाता है गैमेटोफाइट के को जन्म देने के लिए, ठीक है। तो इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट था आप सभी के लिए। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन है origin of archeo archesporium takes place from amphithecium in. जो आर्किस्पोरियम होता है इसका ओरिजिन जो होता है यानी कि इसकी शुरुआत जो होती है वो आर्की एम्फीथीसियम से होती है, किन में, ये आपको बताना है। तो चारों ऑप्शन देखिए, ऑप्शन नंबर वन है आपका Riccia, sorry, option number B है आपका मार्केंशिया, ऑप्शन नंबर सी है आपका एंथोसिरोस और ऑप्शन नंबर डी है आपका फ्यूनेरिया, ठीक है। तो क्वेश्चन के अकॉर्डिंग जो आपका करेक्ट आंसर निकल कर आता है यह आपका ऑप्शन नंबर सी यानी कि एंथोसिरोस, ठीक है। तो एम्फीथीसियम में बीजाणु बीजाणुजन ऊतक यानी कि स्पोरोजीनस टिश्यू जो है ये क्या होता है, ये एंथोसिरोस में पाया जाता है और बीजाणु जनन कोशिकाओं में आर्कियोस्पोरियम जो होती है इसका निर्माण करने में हेल्प करता है। तो ये आपको इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट के रूप में याद करना है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन है बॉग मॉस और peat moss is the name given to, यानी कि जो बॉग मॉस है और पीट मॉस के नाम से किसे जाना जाता है ये आपको बताना है। तो ऑप्शन देखिए, चारों ऑप्शन आप सभी के स्क्रीन पे। ऑप्शन नंबर वन है आपका पैलिया, ऑप्शन नंबर बी है आपका परेला, ऑप्शन नंबर सी है आपका एंथोसिरोस और ऑप्शन नंबर डी है आपका स्फैग्नम। तो क्वेश्चन के अकॉर्डिंग यहाँ पे जो आपका करेक्ट आंसर निकल कर आता है ये है आपका ऑप्शन नंबर डी यानी कि स्फैग्नम, ठीक है। अब देखिए बॉग मॉस जो होता है जिसे पीट मॉस भी कहा जाता है तो स्फैग्नम का ही ये अलग नाम है, ठीक है। यह ट्रू मॉस के रूप में भी जाना जाता है और ये ब्रायोफाइट्स के अंतर्गत आता है, ठीक है। इसको जीवित या मृत दोनों प्रकार की कोशिकाएं इसमें पाई जाती हैं और ये वाटर एब्जॉर्ब करने की इसके अंदर एक टेंडेंसी होती है जो कि अपने पूरे वेट का 25 गुना जो पानी होता है इसको एब्जॉर्ब कर पाता है। कितने गुना? 25 गुना, सोचिए, ठीक है। इसलिए इसलिए बॉग मॉस और पीट मॉस कहा जाता है। किसे कहा जाता है? तो ये कहा जाता है आपको, सॉरी, ये कहा जाता है आपके स्फैग्नम को, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन है आपका retort cells are found in what, यानी कि जो रेटॉर्ट कोशिका है वो किसमें पाई जाती है आपको बताना है। तो चारों ऑप्शन देखिए, ऑप्शन नंबर वन है आपका पोरेला, ऑप्शन नंबर बी है आपका स्फैग्नम, ऑप्शन नंबर सी है आपका पोगोनेटम और ऑप्शन नंबर डी है आपका फिनेरिया। तो क्वेश्चन के अकॉर्डिंग जो आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर निकल कर आता है ये है आपका ऑप्शन नंबर बी यानी कि स्फैग्नम, ठीक है। तो स्फैग्नम के अंदर रेटॉर्ट सेल्स पाई जाती हैं और ये क्या होता है, केमिकल होता है जिसका स्ट्रक्चर जो होता है वो रिटॉर्ट, इसका स्ट्रक्चर क्या होता है, विजिबल होता है, ठीक है, इसलिए इन्हें रिटॉर्ट सेल्स कहा जाता है। ये सेल्स क्या होती है, तो स्फैग्नम की बहुत सारी जातियाँ जो होती हैं उनमें इस टाइप की बड़ी सेल्स वाली स्ट्रक्चर जो है वो नजर आते हैं। तो स्फैग्नम में जल को अवशोषित करने की जो टेंडेंसी है, सोखने की शक्ति है, बहुत ज़्यादा पाई जाती है और इसीलिए जो होता है स्फैग्नम इनके अंदर दूसरे जीवित पौधों को ले, लेकर एक ही स्थान पर दूसरे स्थान पर भेजा जाता है, ठीक है, ताकि जैसे ही पानी की पानी का जो कमी है पौधे के अंदर, मिट्टी के अंदर जैसे पानी की कमी होती है वैसे ही स्फैग्नम से पानी मिट्टी सोख सके, ठीक है। तो इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट था आप सभी के लिए। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन है मार्केंसिया पजेसेस, यानी मार्केंशिया के अंदर क्या पाया जाता है ये आपको बताना है। तो चारों ऑप्शन देखिए, पहला ऑप्शन है आपका partitioned air chambers containing branched assimilatory filaments without air pores. दूसरा है आपका option number B, partitioned air chambers containing branched assimilatory filaments with air pores. Option number C है आपका simple air chambers with unbranched assimilatory filaments. और ऑप्शन नंबर डी है आपका simple air chambers with air pores. तो क्वेश्चन के अकॉर्डिंग आपका जो करेक्ट आंसर निकल कर आता है ये है आपका ऑप्शन नंबर बी, ठीक है। तो <clears throat> मार्केंशिया में जो पार्टीशन एयर चैम्बर होते हैं ये इसके साथ साथ सर्वान्वित जो एसिमिलेटरी फिलामेंट्स होते हैं पाए जाते हैं, ठीक है। इसके अलावा जो सेगमेंटेड फिलामेंट्स हैं इनके साथ एयर पोर्स भी पाए जाते हैं, तो इसे आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। तो मार्केंशिया के अंदर पार्टीशन एयर चैम्बर पाया जाता है, इसके साथ ही ब्रांच्ड यानी कि शाखान्वित जो है एसिमिलेटरी फिलामेंट्स भी पाए जाते हैं एयरपोर्ट्स के साथ में। यही चीज़ हमने इसको हिंदी में जो है वो आपको बताया था, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, Which of the following shows in situ germination of spores, यानी कि इनमें से कौन सी प्रजाति परखनली अंकुरण का ज्वलंत उदाहरण प्रस्तुत करती है, ठीक है। तो चारों ऑप्शन देखिए, ऑप्शन नंबर वन है आपका रिक्सिया, ऑप्शन नंबर बी है आपका मार्केंशिया, ऑप्शन नंबर सी है आपका पेलिया और ऑप्शन नंबर डी है आपका स्फैग्नम। तो क्वेश्चन के अकॉर्डिंग जो आपका करेक्ट आंसर निकल कर आता है that is option number C यानी कि पेलिया, ठीक है। तो पेलिया क्या है, पेलिया के अंदर इन सीटू अंकुरण जो है वो देखा जाता है और उसका एग्जाम्पल क्या है, रिक्सिया की एक प्रजाति जिसे रिक्सिया फ्लूटेंस भी कहा जाता है। तो ये क्या है, रिक्सिया फ्लुएंट्स क्या होती हैं, जल, ये जलीय होती हैं, ठीक है। तथा इनके अंदर बीजाणु यानी बीजाणुद्भिद क्या कहते हैं उसको, स्पोरोफाइट, ठीक है। स्पोरोफाइट केवल कैप्सूल में प्रेजेंट होता है और मार्केंशिया में जो एन एंथेरिडियोपोर होता है तथा आर्किगोनियोफोर होता है, ये दोनों पाए जाते हैं। और स्फैग्नम को पीट मॉस भी कहा जाता है, ये आपको ध्यान रखना है। यानी सभी के बारे में जो छोटा छोटा मोटा मोटी कॉन्सेप्ट था हमने यहाँ पे डिस्कस कर लिया। चलिए अगले क्वेश्चन पे आते हैं।
अगला क्वेश्चन है the central sterile tissue found in certain capsules of bryophytes is, यानी कि ब्रायोफाइट के कुछ कैप्सूल में पाया जाने वाला सेंट्रल स्टेराइल टिश्यू कौन सा है आपको बताना है। तो चारों ऑप्शन देखिए, ऑप्शन नंबर वन है आपका इलेटर्स, ऑप्शन नंबर बी है आपको ऑनवोल्यूकर, ऑप्शन नंबर सी है आपका स्पोर वॉल, ऑप्शन नंबर डी है आपका कॉलुमेला। तो क्वेश्चन के अकॉर्डिंग जो आपका करेक्ट आंसर निकल कर आता है that is option number B यानी कि कॉलुमेला, ठीक है। तो ब्रायोफाइट्स में कुछ कैप्सूल ब्रायोफाइट्स में कुछ कैप्सूल पाया जाता है जिन्हें केंद्रीय स्टेराइल ऊतक यानी कि सेंट्रल स्टेराइल टिश्यू कहा जाता है, और जो उनमें सॉरी जो उनमें जो स्पोर्ट्स उनमें डेवलप कर रहे होते हैं उन्हें जल तथा जो इम्पोर्टेंट मिनरल्स होते हैं उन्हें अवेलेबल करवाने का जो काम होता है वो इनका होता है, ठीक है। और ये कैप्सूल में थीका नामक भाग से जुड़ा हुआ होता है। तो इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट था आप सभी के लिए, ठीक है। स्पोर वॉल के बारे में हमने जाना अभी। स्पोर वॉल क्या था, तो एक सेंट्रली स्टेराइल टिश्यू होता है जो कि स्पोर जो कि स्पोर्स को स्पोर के अंदर का जो कैप्सूल होता है उसे इंपॉर्टेंट जो मिनरल्स होता है, न्यूट्रिएंट्स होते हैं वो प्रोवाइड करने का काम करता है, ठीक है। तो इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट था आप सभी के लिए। अगला क्वेश्चन है chloroplast with pyrenoids are characteristic features of the cells of the thallus of, यानी कि पायरिनॉइड सहित क्लोरोप्लास्ट किसकी थैलस की कोशिकाओं को विश, की विशिष्टता देता है, कि सॉरी की विशिष्टता है ये आपको बताना है। तो चार ऑप्शन देखिए, ऑप्शन नंबर वन है आपका पैलिया, ऑप्शन बी है आपका एंथोसिरोस, ऑप्शन नंबर सी है आपका रिक्सिया और ऑप्शन नंबर डी है आपका मार्केंशिया, ठीक है। तो क्वेश्चन के अकॉर्डिंग जो आपका करेक्ट आंसर निकल कर आता है ये आपका ऑप्शन नंबर बी यानी कि एंथोसेरोस, ठीक है। अब देखिए पायरिनॉइड सहित जो क्लोरोप्लास्ट है वो एंथोसेरोस का एक जो है एंथोसेरोस नामक जो ब्रायोफाइट है इसकी थैलस की एक विशिष्टता है यानी कि एक स्पेसिफिकेशन है, ठीक है। सेकेंड थिंग इज कि ये स्टार्च का स्टोरेज करता है, ठीक है, कौन, पायरिनॉइड बॉडी, ठीक है, लेकिन ये बना किसका होता है, प्रोटीन का बना होता है, ठीक है, इंपॉर्टेंट थिंग। और उसके बाद इसे ब्रायोफाइट ये किसी भी ब्रायोफाइट में नहीं पाया जाता, यानी कि जो पायरिनॉइड बॉडी है ये किसी भी ब्रायोफाइट्स में नहीं पाई जाती, ठीक है। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है आपका the dehiscence of moss capsule takes place by the rupture of the following, यानी कि इनमें से किसके फूटन संलयन विदर के जनन यानी कि मॉस कैप्सूल का स्फुटन होता है, ठीक है। गाइज हिंदी थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स है तो अगर पढ़ते वक्त तो थोड़ी सी भी डिफ़िकल्टी होती है तो आप प्लीज़ कोऑपरेट कीजिएगा क्योंकि थोड़ा सा हिंदी समझने में दिक्कत होती है ना, तो अगर आप इस तरीके से समझ पाते हैं, कोऑपरेट करते हैं तो ये जो चीज़ें हैं बहुत ही मतलब फाइनली चल सकती हैं, ठीक है। चलो तो चारों ऑप्शन देखिए, ऑप्शन नंबर वन है आपका ऑपरकुलम, ऑप्शन नंबर बी है पेरिस्टोम, ऑप्शन नंबर सी है आपका एन्युलस और ऑप्शन नंबर डी है आपका कैलिप्ट्रा। तो क्वेश्चन के अकॉर्डिंग जो आपका करेक्ट आंसर निकल कर आता है ये है आपका ऑप्शन नंबर ए यानी कि ऑपरकुलम, ठीक है। अब देखिए मॉस कैप्सूल के अंदर जो स्पूटम ऑपरकुलम होता है, इसके फटने से जो होता है वो डाइसेंस होता है, ठीक है, कैप्सूल के फटने से डाइसेंस होता है। तो यहाँ पे कैप्सूल जब मैच्योर हो जाता है तो उसका ऑपरकुलम जो होता है वो बाहर की तरफ आता है और फट जाता है, और इसी प्रकार से पेरिस्टोमियल टीथ जो है वो बाहर की तरफ दिखने लगते हैं और जो स्पोर्स होते हैं इनका डिस्पर्सन हो जाता है, ठीक है। तो इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट था आप सभी के लिए। तो दोस्तों यहाँ पे ख़त्म होती है आज के हमारे क्वेश्चन आंसर की सीरीज़। उम्मीद है कि आज का सेशन आप सभी को बहुत पसंद आया होगा और हेल्पफुल होगा आप सभी के लिए। और जो आप अपनी स्क्रीन पे देख रहे हैं ये हमारे telegram channel का डिस्क्रिप्शन है। तो दोस्तों अगर आज की सीरीज़ आपको पसंद आती है तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर दीजिएगा और अगर अच्छा लगता है सेशन तो अपने फ्रेंड्स के साथ में शेयर कीजिएगा। एक चीज़ और कि अगर आप हमारे telegram channel से जुड़ना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए लिंक पे क्लिक करके आप हमारे चैनल पे ऐड हो सकते हैं, जहाँ पर आपको मिलेगा daily PDF और study material. तब तक के लिए दीजिए अमृता को इजाज़त, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।